सूरत में बढ़ते वाहन चोरी की वारदात को देखते हुए सूरत पुलिस कमिश्नर अनुपम सिंह गहलोत तथा डीसीपी के निर्देश के बाद जो है उमरा पुलिस स्टेशन की हद में मगदल्ला गांव के ओबारा के पास जो है उमरा पुलिस स्टेशन के सर्वेलेंस की स्टाफ जो है दबिश देते हुए चार अभियुक्तों को गिरफ्तार किया, जिनके पास से चार वाहन जब्त किया है। ये वही वाहन है जो सूरत के उमरा पुलिस स्टेशन में हाल में जब्त हैं, जिसमें से G J zero five M X three eight two nine moped Access वाहन है। इसके अलावा तीसरे तीन मोपेड है और एक वाहन साइन जो है वो भी जब्त किया, जिसका गाड़ी नंबर है G J zero five H Y seven four nine three. इसके अलावा दो और मोपेड हैं जो यहाँ पर जब्त किया है। दरअसल ये सारे वाहन जो है कहीं ना कहीं जो अभियुक्त हैं, जो गिरफ्तार आरोपी हैं, ये बड़े चालाकी से जो है पार्किंग में खड़े जो वाहन होते हैं उनको आसानी से खोलकर जो है वहां से लेकर फरार हो जाते थे। यही वजह है कि सूरत कमिश्नर को कई जो है शिकायतें मिली थी, जिसके आधार पर जो है सूरत पुलिस आयुक्त अनुपम सिंह गहलोत की अगुवाई में सूरत डीसीपी और एसीपी के निर्देश के बाद जो है सूरत उमरा पुलिस थाने के डी स्टाफ जो है दबिश देते हुए चार अभियुक्तों को गिरफ्तार किया है। ये चारों अभियुक्तों का जो है नाम भी आपको बताएंगे कौन कौन ये चारों अभियुक्त हैं जिनको गिरफ्तार किया गया है। दरअसल विष्णु उर्फ बीके बल्लू भाई खत्री जो कि ये माछीवाड़ नानपुरा का रहने वाला है, जबकि ध्रुव उर्फ जोन मुकेश भाई कहार जो कि ये नानपुरा सूरत का रहने वाला है। इसके अलावा अमित पिंटू भाई राठौड़ ये भी माछीवाड़ नानपुरा का रहने वाला है और हर्ष उर्फ पांचको दीपक भाई कहार ये भी नानपुरा का। ये चारों नानपुरा के रहने वाले हैं। बड़े चालाकी से जो है उमरा पुलिस स्टेशन की हद में जो है जो पार्किंग में खड़े वाहन होते हैं उनको जो है आराम से चोरी करने की वारदात को अंजाम देकर फरार हो जाते थे। इनके पास से ये चारों जो है मोपेड और वाहन जो है पुलिस ने जब्त किया है। कुल मिलाकर एक लाख बैतालीस हजार रुपए का जो मुद्दा माल है वो पुलिस ने जब्त किया है। तो कहीं ना कहीं एक बात साफ हो जाती है कि उमरा पुलिस थाने को एक बड़ी सफलता हाथ लगी है। देखना होगा कि आगे क्या कुछ इसके आगे पुलिस जो है आगे तहकीकात और जांच करती है, ये देखने वाली बात होगी। सूरत से कैमरामैन सागर के साथ राजेश विश्वकर्मा, ब्यूरो रिपोर्ट, सूरत।